हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Lokeshdhimanlecture की इस वीडियो सीरीज़ में। आज का हमारा टॉपिक एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कार्डियोवास्कुलर सिस्टम से रिलेट करता हुआ एक टॉपिक जिसका नाम है blood. Blood के रिगार्डिंग बहुत ही सारे क्वेश्चंस हमारे इस पूरे लेक्चर में आज कवर होने वाले हैं, तो इसी के रिगार्डिंग ही कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे मैंने लिखे हुए हैं। तो इस क्वेश्चन को देख लेते हैं पहले, फिर जल्दी से हम डिस्कस करेंगे अपने टॉपिक को। तो सबसे पहला क्वेश्चन लिखा हुआ है टेम्परेचर ऑफ blood. Blood का टेम्परेचर कितना होता है? 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट, बी ऑप्शन है 100.4 डिग्री फ़ारेनहाइट, सी ऑप्शन 97.1, डी ऑप्शन है 102.2 डिग्री फ़ारेनहाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है function of carbon dioxide. Carbon dioxide का Function क्या होता है? CO2 का Function क्या होता है? पहला ऑप्शन है help in metabolism, help in digestion, maintain blood pH, maintain osmolality. इसमें से जो भी आपको आंसर लग रहा है वो आप अपना आंसर सेलेक्ट कीजिए। नेक्स्ट है स्मॉलेस्ट प्रोटीन इज, सबसे छोटा प्रोटीन कौन सा होता है? एल्बुमिन होगा, ग्लोबुलिन होगा, फिब्रिनोजन होगा या बी एंड सी यानी कि ग्लोबुलिन और फिब्रिनोजन होंगे। तो ये तीन क्वेश्चंस एक जो हमने लिए हैं, इसको आप सॉल्व करने की कोशिश कीजिए और इसमें देखेंगे हम अगर आपके आंसर सही हैं या गलत हैं वो हम कंपेयर करेंगे अपने लेक्चर्स में। तो डिस्कस करना शुरू करते हैं, blood की सिंपल सी डेफिनेशन पढ़ते हैं। तो सबसे पहला जो एक टॉपिक है यहाँ पॉइंट है, blood is a connective tissue. Blood एक कनेक्टिव टिश्यू है और कनेक्टिव टिश्यू इसको बोला क्यों है? क्योंकि दो ऑर्गन्स के बीच में एक कनेक्शन स्टेब्लिश करता है। एग्जाम्पल, क्योंकि जैसे कि आपको पता है कि blood सपोज करो कि ये लंग्स है और ये हार्ट है, इन दोनों के बीच में जैसे कि हम pure oxygen, pure oxygen blood जो प्यूरिफाई हो जाता है वो लंग्स में प्यूरिफाई हो जाता है, लेकिन ये वापस से रिटर्न होके आता है हार्ट की तरफ को। तो मतलब इन दोनों के बीच में एक कनेक्शन लिंक हो गया। तो दो ऑर्गन के बीच में एक कनेक्शन लिंक की तरह काम करता है, इसलिए बोलते हैं कनेक्टिव टिश्यू, जो कनेक्शन का काम कर रहा है। विच कंसिस्ट ऑफ, जो बना है Blood Plasma यानी कि लिक्विड मटेरियल का, और साथ साथ में फॉर्म्ड एलिमेंट। फॉर्म्ड एलिमेंट वो एलिमेंट होते हैं जो सस्पेंडेड आर्टिकल, सस्पेंडेड मटेरियल्स हैं और सस्पेंडेड जो सेटल डाउन हो सकते हैं लिक्विड मटेरियल में, और उनका एग्जांपल है rbc, wbc and platelet, red blood cells, white blood cells and platelet. तो एक सिंपल सी डेफिनेशन हो गई। अब बात करते हैं सबसे पहला पॉइंट जो हमारे लिए बनता है, blood की जो स्टडी की जाती है, blood की जो स्टडी की जाती है उसे बोलते हैं हम हिमेटोलॉजी। हेमेटो, हेमेटो मतलब, हेमेटो मतलब होता है blood और लॉजी मतलब होता है स्टडी। तो blood की स्टडी करना, blood के बारे में पढ़ना और साथ साथ में उसके डिसऑर्डर्स के बारे में पढ़ना, वो किसके बारे में पढ़ते हैं हम? हेमेटोलॉजी। तो मतलब blood के बारे में पढ़ रहे हैं, इसका मतलब आज हेमेटोलॉजी के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहला पॉइंट हमारे लिए यही बन गया। नेक्स्ट बात करते हैं इसके हिस्ट्री सिनेरियो पे, क्योंकि एक से दो क्वेश्चंस यहाँ पे ऐसे हैं जो हमारे से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो सबसे पहले जो हिस्ट्री में मिलता है देखने के लिए, जो सबसे पहला blood transfusion की बात की गई वो बहुत पहले की गई थी, और वो कब की गई? वो की गई 1492 में, क्योंकि एक रोम के पोप थे जिसमें सबसे पहले blood transfusion किया गया वहाँ के डॉक्टर्स ने। तो ये किया गया 1492 में, लेकिन जो भी ये blood transfusion हुआ ये कंप्लीटली अनसक्सेसफुल था, क्योंकि blood लॉस होने के बाद में जब ये इन पोप को blood transfusion किया गया उसके बाद उनकी डेथ हो गई थी, तो ये कंप्लीटली अनसक्सेसफुल हो गया। उसके बाद में रिसर्च काफ़ी चलती गई, तो एक एरा आया विलियम हार्वे का, ये आया 1628 में। तो 1628 में ये एरा था, विलियम हार्वे ने डिस्क्राइब किया कि एक बॉडी फ्लूइड बॉडी के अंदर ऐसा है जो एक जगह से सर्कुलेट होता है, मतलब blood से आर्टरी के थ्रू सर्कुलेट होते ही जाता है अदर ऑर्गन के पास में, और वापस से वेन के थ्रू आ जाता है हार्ट में, मतलब एक सर्कुलेशन चल रहा है, मतलब एक सर्कल चल रहा है। तो उन्होंने blood सर्कुलेशन के बारे में सबसे पहले explain किया विलियम हार्वे ने। तो एक क्वेश्चन तो हमारे लिए यहाँ से बनता है एग्जाम में। दूसरा क्वेश्चन बनता है, एक एरा आया, इसके बाद में रिसर्च काफ़ी चलती रही, 1901 सदी है जिसमें कार्ल लैंडस्टीनर थे, उन्होंने blood के तीन ग्रुप को खोजा, ए बी एंड ओ। तो तीन blood group डिस्कवर किए कार्ल लैंडस्टीनर ने, और कार्ल लैंडस्टीनर ऑस्ट्रियन साइंटिस्ट थे, ऑस्ट्रियन, ऑस्ट्रिया के रहने वाले थे, और इसी के लिए उनको 1930 में नोबेल प्राइज भी मिला। अब 1900 में उन्होंने सर्च किए तीन blood group, 1902 में मतलब दो साल बाद ही फोर्थ ग्रुप, ग्रुप को डिस्कवर कर दिया गया, और ये फोर्थ ग्रुप जो डिस्कवर किया गया है कार्ल लैंडस्टीनर के दो स्टूडेंट्स ही थे, तो उन्हीं स्टूडेंट्स ने फोर्थ ग्रुप को भी खोजा। उसके बाद में बाकी अदर blood group की सर्च हुए, लेकिन मेन जो हमारे 4 blood group होते हैं वो, वो 1902 तक सर्च कर लिए गए थे। तो ये थी हिस्ट्री सिनेरियो पे बात। अब बात करते हैं आगे की तरफ कि blood का function क्या है। Blood एक लिक्विड मटेरियल तो है, कनेक्टिव टिश्यू तो है जो दो ऑर्गन के बीच में कनेक्शन स्टेब्लिश कर रहा है, लेकिन इसके function है क्या? तो इसके function के पे यही है कि ट्रांसपोर्टेशन, रेगुलेशन और प्रोटेक्शन, इसके मेन तीन काम है। सबसे पहले पॉइंट की बात करते हैं ट्रांसपोर्टेशन की। ट्रांसपोर्टेशन होता है मतलब ट्रांसपोर्ट करना, और ट्रांसपोर्ट किसको करना? तो सबसे पहले है गैसेस मटीरियल को ट्रांसफर करना, ट्रांसपोर्ट करना। जैसे कि आपको पता है लंग्स में प्योर ऑक्सीजन आती है, ऑक्सीजन इनहेल जब की जाती है तो ये एल्वियोलाई है, तो जब ऑक्सीजन इनहेल की जाती है, ऑक्सीजन इनहेल करने के बाद कहाँ पे आती है? Blood में। और blood क्योंकि कनेक्शन link है, कम्युनिकेशन link है या फिर कनेक्टिव टिश्यू है, ये एक जगह से दूसरी जगह पे blood को जब जाता है तो ऑक्सीजन को भी लेके जाता है साथ में, और यही ऑक्सीजन कोई भी सेल्स यूज कर ले, कर लेती है, तो सेल्स के पास ही ऑक्सीजन आ जाती है। ऑक्सीजन यूज होने के बाद में जो भी वेस्ट मटेरियल बचता है, वेस्ट गैस बचती है, अब ये सी ओ टू इसी सेल्स के से वापस blood में आ जाती है, और ये blood फिल्टर होने के लिए एल्वियोलाई के पास में आता है, तो सी ओ टू आने के बाद में एल्वियोलाई में आ जाती है, और एल्वियोलाई में आने के बाद सी ओ टू लंग्स के थ्रू एक्सक्रीट आउट कर दी जाती है, मतलब ट्रांसपोर्ट कर रहा है। उसके बाद जब मेटाबॉलिज्म की बात कर लें, क्योंकि जब हम कुछ भी खाते हैं इंटेस्टाइन के थ्रू, ये एब्जॉर्ब होके क्या आ जाता है? Blood में आ जाता है, और blood से ये वापस एब्जॉर्ब होके कहाँ पे चला जाएगा? सेल्स के पास। मतलब जो भी न्यूट्रिएंट्स की सप्लाई मिलनी थी, मिलनी थी इस इंटेस्टाइन से, इस सेल के थ्रू, वो किससे मिली? Blood से मिली, क्योंकि blood तो ट्रांसफर हो सकता है एक जगह से दूसरी जगह पे।
तो सेल्स से अगर वेस्ट प्रोडक्ट रिमूव करने पड़ेंगे तो सेल्स अपने वेस्ट प्रोडक्ट कहाँ पे लेके जाएगी? Blood के अंदर, और ये Blood ही वेस्ट को रिमूव करवा देता है with the help of kidney या फिर स्किन्स या बाकी अदर ऑर्गन के थ्रू ये इसको एक्सक्रीट आउट बाहर करवा देता है। मतलब एक ट्रांसपोर्टेशन का काम हो रहा है। दूसरा इंपॉर्टेंट Function है रेगुलेशन करना। रेगुलेशन करता है बॉडी फ्लूइड्स का, क्योंकि आपको पता है मोस्ट ऑफ जो बॉडी फ्लूइड बने हुए हैं, जैसे लिम्फ बना हुआ है, सीएसएफ बना हुआ है, बाकी जितने भी फ्लूइड बने हुए हैं वो बने हुए हैं Blood से ही, क्योंकि Blood से ही इंटरस्टिशियल एरिया में फ्लूइड आता है और वहीं से फ्लूइड बन जाता है। तो सपोज करो कि किसी भी अदर बॉडी फ्लूइड्स की कमी हो रही हो या उनकी अधिकता हो रही हो, तो उनको बैलेंस करने का काम भी कौन करता है? Blood ही करता है। उसके बाद Blood पीएच को रेगुलेट करने का काम भी यही करता है, क्योंकि आपने बफर सिस्टम का नाम सुना होगा, तो डिफरेंट Function है जिसमें Blood ही पीएच को रेगुलेट करने का काम भी करता है। नेक्स्ट पॉइंट है प्रोटेक्शन करने का काम। प्रोटेक्शन कैसे करता है? क्योंकि अगर सपोज करो कि किसी को एक्सेसिव Blood लॉस हो जाए तो Blood के अंदर एक क्वालिटी होती है कोएगुलेट होने की, तो Blood अपने आप ही कोएगुलेट हो जाता है अगर हम उसका ट्रीटमेंट ना भी किया जाए। अगर माइनर टाइप की इंजरी होगी तो Blood अपने आप ही क्लोट हो सकता है और क्लोट होने के बाद में वो ब्लीडिंग अपने आप ही स्टॉप हो सकती है। नेक्स्ट पॉइंट है, क्योंकि Blood के अंदर इम्यूनोग्लोबिन्स या फिर wbc प्रेजेंट होती हैं जो हेल्प करती हैं किसी भी डिजीज के अगेंस्ट में फाइट करने के लिए, तो फैगोसिटिक एक्टिविटी भी Blood की एक क्वालिटी है कि क्योंकि उसमें इम्यूनोग्लोबिन्स प्रेजेंट होते हैं तो वो प्रोटेक्शन भी कर सकता है। तो ये तीन इंपॉर्टेंट Function थे Blood के। अब Function के बाद में डिस्कस करते हैं Charecteristics of blood. Blood के Charecteristics, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो ध्यान से इस लेक्चर को देख, देखते रहिए रहना बिल्कुल। और जो भी आप पढ़ रहे हो बीच बीच में तो नोट्स बनाते रहो, नोट और पेन लेके बैठो और कंप्लीट जितने भी हैं वो साथ साथ में नोट्स बनाते चलो। तो पहला पॉइंट है Blood की कंसिस्टेंसी कैसी होती है। तो कंसिस्टेंसी कैसी होती है? थोड़ा सा विस्कस होता है। विस्कस का मतलब थोड़ा थिक होता है। किसके कंपेयर में थिक होता है? वाटर के कंपेयर में। जैसे क्योंकि Blood एक लिक्विड मटेरियल ही है, लिक्विड इसको plasma ने बनाने का काम किया है, plasma 55% जो हमने बात की है अभी, क्योंकि ये वाटर के जैसा ही लिक्विड मटेरियल है, लेकिन इसकी कंसिस्टेंसी वाटर से थोड़ा थिक है और ऐसा फील होता है, फील स्लाइटली स्टिकी, ऐसा फील होता है कि थोड़ा स्टिकी मटेरियल है। नेक्स्ट पॉइंट है टेम्परेचर। तो टेम्परेचर कितना होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए पॉइंट, 38.38 डिग्री सेंटीग्रेड यानी कि 100.4 डिग्री फ़ारेनहाइट। तो सुपरफिशियल टेम्परेचर से थोड़ा सा एक डिग्री सेंटीग्रेड हमारा Blood का टेम्परेचर इंक्रीज होता है, तो ये पॉइंट आप थोड़ा ध्यान में रखेंगे। इसके बाद बात की है इसकी पीएच की। पीएच कैसा होता है? अल्कलाइन पीएच 7.35 टू 7.45 Blood का पीएच होता है। उसके बाद कलर कैसा होता है? कलर डिपेंड करता है उसमें घुले हुए मटेरियल्स पे, यानी कि जो Blood ऑक्सीजन जिसमें ज़्यादा होगी, प्योर Blood होगा, सैचुरेटेड Blood ज़्यादा होगा, उसका कलर होगा ब्राइट रेड।
जो जनरली आर्टरी में मिलता है देखने के लिए। अनसैचुरेटेड blood, अनसैचुरेटेड मतलब जो वेन्स में मिलता है देखने के लिए, लेकिन इम्प्योर blood जिसको हम बोलते हैं उसका कलर होता है डार्क रेड, क्योंकि इसमें इम्प्योरिटी, इम्प्योरिटीज या वेस्ट प्रोडक्ट ज़्यादा मिलता है देखने के लिए, उसकी वजह से इसका कलर कैसा होगा, डार्क रेड, जो वेन में मिलेगा देखने के लिए। नेक्स्ट बात कर रहे हैं वॉल्यूम की। वॉल्यूम मेल और, अ, फीमेल में दोनों में, अ, अडल्ट में जनरली थोड़ा सा वेरिएशन मिलती है कि मेल एवरेज जो अडल्ट होते हैं उसमें फाइव टू सिक्स लीटर मिलेगा देखने के लिए, और अडल्ट फीमेल जो एवरेज वेट की होंगी वो फोर टू, अ, फाइव लीटर के आसपास इसका वॉल्यूम मिलेगा देखने के लिए। नेक्स्ट है कि टोटल बॉडी वेट का कितना परसेंटेज blood होता है, तो ये कितना होगा, एट परसेंट। और इसी एट परसेंट को ही हम बोलते हैं इंट्रावास्कुलर फ्लूइड की अगर हम बात करते हैं ना, इंट्रावास्कुलर फ्लूइड कितना होता है बॉडी वेट का, एट परसेंट, क्योंकि इंट्रावास्कुलर फ्लूइड ही को ही हम blood बोलते हैं। इसके बाद बात करते हैं component of blood. Blood के component कौन-कौन से होते हैं। तो क्योंकि हमने बात किया है कि blood तो दो ही चीज़ों से मिलकर बना हुआ है, Blood Plasma और फॉर्म्ड एलिमेंट। इसमें भी बात करेंगे कि इसमें कौन-कौन सी चीज़ें हैं। तो जो blood के component हैं वो blood के component कौन-कौन से हैं, तो यहाँ पे बात है कि blood के जो component, दो इंपॉर्टेंट component है, एक तो Blood Plasma और दूसरा फॉर्म्ड एलिमेंट। तो किसी भी blood को अगर हम किसी वॉल में या फिर एक ट्यूब में निकाल, ट्रांसपेरेंट ट्यूब में निकाल लेते हैं और निकालने के बाद उसको सेंट्रीफ्यूज कर दें या स्पिन कर दें, घुमा दें उसको, तो क्या होता है जनरली जो तो ये सेटल डाउन हो जाते हैं। और सेटल डाउन होने के कारण क्योंकि इस, इस एरिया में मोस्ट ऑफ में rbc प्रेजेंट होती है, rbc का कलर रेड होता है तो इसका कलर रेड मिलता है देखने के लिए। इसके साथ में बीच में एक बीफी कोट मिलता है देखने के लिए व्हाइट कलर का, जिसमें प्लेटलेट और wbc प्रेजेंट होती है, जिनकी परसेंटेज बहुत ना के बराबर होती है। इसके बाद है ये एक स्ट्रॉ कलर का या यानी कि पेल येलो कलर का जो मिलता है देखने के लिए लिक्विड मटेरियल, उसको बोलते हैं Blood Plasma. तो ओवरऑल जो बात की जाए कि blood का जो component है वो दो चीज़ों से मेनली मिलके बना हुआ है, एक तो Blood Plasma जो होता है फिफ्टी फाइव परसेंटेज और एलिमेंटल फॉर्म्ड एलिमेंटल या फिर जो blood cells हैं वो कितनी है फोर्टी फाइव परसेंट। तो blood दो चीज़ों से मिलके बना, Blood Plasma और blood cells. तो आई होप मुझे लग रहा है यहाँ तक समझ में आ रहा होगा, तो इसको अपना अटेंशन खोइएगा मत, बिल्कुल ध्यान से देखो। तो जो Blood Plasma है, Blood Plasma को हम डिवाइड करते हैं कि Blood Plasma में हम देखते हैं कि Blood Plasma मिलके बना किससे है। बोल तो रहे हैं कि लिक्विड मटेरियल, लेकिन ये लिक्विड मटेरियल भी किस किस से मिलके बना हुआ। तो इसमें बोला जा रहा है क्योंकि मोस्ट ऑफ लिक्विड मटेरियल है तो ये भी कितना है नाइन्टी वन पॉइंट फाइव परसेंट सिर्फ वाटर है इसमें। इस Blood Plasma में नाइन्टी वन पॉइंट फाइव परसेंट वाटर है। इसके साथ साथ इसमें डिजोल्व प्रोटीन प्रेजेंट है और साथ साथ में अदर सोल्यूट भी प्रेजेंट है। तो वाटर के अंदर प्रोटीन की बात हमने की तो इसमें कुछ अलग-अलग प्रोटीन दिखाई दे रहे हैं, albumin, globulin, fibrinogen. Most of इसमें एल्बुमिन प्रेजेंट है फिफ्टी फोर परसेंट, इसके बाद है ग्लोबुलिन थर्टी एट परसेंट और फिब्रिनोजन कम मिलता है देखने के लिए सेवन परसेंट।
इसके बाद अदर प्रोटीन्स भी प्रेजेंट है, जिसकी परसेंटेज वन परसेंट है। अदर सोल्यूट में इलेक्ट्रोलाइट्स, गैसेस, न्यूट्रिएंट्स और वेस्ट प्रोडक्ट है। तो ये अदर सोल्यूट्स है, ये सिर्फ Blood Plasma की बात है, यानी कि इस blood के अंदर जो भी ये पेल कलर दिखाई दे रहा है, ये पूरी परसेंटेज प्रोटीन, वाटर और अदर सोल्यूट इसमें प्रेजेंट है। जो भी ये मटीरियल है 45% है इसका, जिसको हम blood cells बोल रहे हैं, जिसमें प्लेटलेट है डेढ़ लाख से चार लाख, rbc है four point eight to five point four million और wbc है चार हज़ार या फिर पाँच हज़ार से ग्यारह हज़ार के आसपास। और जो wbc है हमारी डिवाइड होती हैं वो neutrophils sixty to seventy percent, lymphocyte twenty to twenty five percent, monocyte three to eight percent और साथ साथ में eosinophils two to four percent और basophils zero point five to one percent के आसपास हमारी बेसोफिल्स होती हैं। तो ये इस बिफी कोट में ही होती हैं प्लेटलेट के साथ में। तो ये हमारा component of blood. अब आज जो हम बात करने वाले हैं इस लेक्चर में, वो हम फॉर्म्ड एलिमेंट के बारे में बात नहीं करेंगे, हम बात करेंगे सिर्फ Blood Plasma के बारे में। क्योंकि Blood Plasma एक लिक्विड मटेरियल है, तो ये लिक्विड मटेरियल एक स्ट्रॉ कलर का लिक्विड मटेरियल है। स्ट्रॉ कलर यानी कि पेल येलो कलर का, क्योंकि जो हमने डायग्राम में बात की है, तो किसी भी अगर आप blood को आप ड्रॉ विड्रॉ करने के बाद में, बॉडी से विड्रॉ करने के बाद में जब आप रख देते हो या फिर उसको सेंट्रीफ्यूज करते हो, तो ऊपर की तरफ को जो लिक्विड मटेरियल बचता है ये Blood Plasma बचता है। तो आज हम कंप्लीट इसी की बात करने वाले हैं, इसकी बात नहीं करेंगे। तो ये वाले लेक्चर आज हम क्लियर करेंगे इसके बारे में। तो टोटल Blood Plasma में इसमें होता क्या क्या है, तो सबसे पहले हमने बात की कि पहले होता है वाटर, और वाटर कितना होता है 91.5%, और ये क्या है लिक्विड पोर्शन है पूरे blood का। पूरे blood को जो लिक्विड पोर्शन बनाता है वो कौन बनाता है, ये वाटर ही बनाता है। इसका function क्या है वाटर का, ये काम करता है एब्जॉर्ब करना, ट्रांसपोर्ट करना और रिलीज करना हीट को। क्योंकि ये सेल्स को अगर मूव कराना है एक जगह से दूसरी जगह की तरफ को मूव कराना है, किसी भी पार्टिकल्स को अगर मूव कराने का काम करेगा, ट्रांसपोर्ट कराने का काम करेगा, तो वो कौन करेगा, वो वाटर ही करेगा। उसके बाद है plasma protein. Plasma protein जो सेवन परसेंट है, तो इसमें भी कौन कौन से प्रेजेंट है, एल्बुमिन है, ग्लोबुलिन, फिब्रिनोजन, जो हम इंपॉर्टेंट प्रोटीन की बात कर रहे हैं, तो ये तीनों प्रोटीन है। तो जो ये plasma protein है उसका मेन काम क्या है, वो ओस्मोटिक प्रेशर को मेंटेन करने का काम करता है, ट्रांसपोर्ट करता है फैटी एसिड्स को, कैल्शियम को, क्योंकि इनके साथ बाइंड अप हो जाता है और बाइंड अप होने के साथ में मूव होने लग जाता है, और उसके साथ साथ में blood पीएच को भी मेंटेन करने का काम करता है, क्योंकि प्रोटीन का या फिर एल्बुमिन का या फिर इनके प्रोटीन का काम होता है blood के पीएच को मेंटेन करना। तो इसमें बात करें हम एल्बुमिन, इन तीनों में एल्बुमिन की परसेंटेज बहुत ज़्यादा है।
इसका कॉन्स्टिट्यूएंट बहुत ज़्यादा है, लेकिन अपने आप साइज में क्या है, बहुत छोटा है, स्मॉलेस्ट है, लेकिन नंबर में खूब ज़्यादा है। तो आप देखना कि ये इस चीज़ को समझो कि एल्बुमिन्स के नंबर तो बहुत ज़्यादा हैं लेकिन साइज बहुत छोटा है। तो स्मॉलेस्ट टाइप के जो प्रोटीन होगा वो कौन सा होगा, स्मॉलेस्ट टाइप का एल्बुमिन होगा, लेकिन नंबर्स में बहुत ज़्यादा मिलेगा देखने के लिए, जिसका मेन Function होता है ऑस्मोटिक प्रेशर को मेंटेन करना। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कौन सा ऐसा प्रोटीन है जो, अ, ऑस्मोटिक प्रेशर को मेंटेन करने का काम करता है, वो कौन है, एल्बुमिन। अगर एल्बुमिन की कमी हो जाती है, ऑस्मोटिक प्रेशर मेंटेन नहीं होता, तो अडीमा वाले होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। उसके बाद है ग्लोबुलिन। ग्लोबुलिन एक लार्ज प्रोटीन है और ग्लोबुलिन एक ऐसा प्रोटीन जो इम्यूनोग्लोबुलिन, नाम में देखो इसके, ग्लोबिन या फिर ग्लोबुलिन, तो इम्यूनोग्लोबुलिन्स को बनाने का काम करता है। और इम्यूनोग्लोबुलिन्स का Function क्या होगा, वो इम्यूनिटी प्रोवाइड कराता है किसी भी एंटीजन के अगेंस्ट में। तो ग्लोबुलिन प्रोटीन का काम जो plasma में प्रेजेंट है उसका काम है इम्यूनोग्लोबुलिन्स को बनाना, और ये इम्यूनोग्लोबुलिन्स ही हेल्प करते हैं इम्यूनिटी प्रोवाइड कराने में। नेक्स्ट है फिब्रिनोजन। फिब्रिनोजन क्या है, फिब्रिनोजन एक लार्ज प्रोटीन ही, तो ग्लोबुलिन और फिब्रिनोजन एक स्मॉल प्रोटीन नहीं, लार्ज प्रोटीन है, जिसका Function होता है blood के क्लोट करने में, और ये blood क्लोटिंग ही हेल्प करती है एक्सेसिव blood लॉस से बचाने के लिए। तो ये था फिब्रिनोजन का Function. नेक्स्ट है अदर सोल्यूट कौन कौन से हैं blood के अंदर। अदर सोल्यूट्स हैं इलेक्ट्रोलाइट्स। इलेक्ट्रोलाइट्स में कैटायन एनायन दोनों होते हैं, सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम, जो हेल्प करते हैं सेल्स के Function को रेगुलेट करने के लिए, और साथ साथ में ऑस्मोटिक प्रेशर को मेंटेन करने में भी हेल्प करते हैं। एनायन प्रेजेंट होते हैं क्लोराइड, एच पी ओ फोर या फिर सल्फेट एस, अ, एस ओ फोर, ये हमारे एनायन प्रेजेंट होते हैं। अब इसी अदर वाले पोर्शन में न्यूट्रिएंट्स कौन-कौन से होते हैं blood के अंदर, क्योंकि blood के अंदर, अ, एब्जॉर्ब करता है ना, इंटेस्टाइन से एब्जॉर्ब कर सकता है न्यूट्रिएंट्स को, तो उसमें अमीनो एसिड्स भी प्रेजेंट होते हैं, glucose, fatty acid, glycerol, vitamins और मिनरल्स, ये सब प्रेजेंट होते हैं जो हेल्प करते हैं किसी भी सेल्स के Function को मेंटेन करने के लिए, साथ साथ में ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए, किसी भी सेल्स के ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए हेल्प करते हैं, क्योंकि जितना ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स मिलेगा सेल्स को उतनी ज़्यादा ग्रोथ करेगी, उतना ज़्यादा वेट इंक्रीज होगा। इसके बाद में गैसेस, गैसेस भी होती हैं क्या, गैसेस भी होती हैं blood में, कौन कौन सी, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन, जो हेल्प करती हैं सेल्स के Function को मेंटेन करने के लिए, क्योंकि सेल्स का कोई भी मेटाबॉलिज्म Function होता है तो उसमें ऑक्सीजन एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। कोई भी रेस्पिरेशन जब करती है सेल्स एनर्जी गेन करने के लिए, तो एरोबिक यानी कि ऑक्सीजन के प्रेजेंस में, ऑक्सीजन की एब्सेंस में एनारोबिक, तो मतलब दोनों Function सेल्स कर सकती है। तो इन गैसेस का काम है सेल्स के Function को मेंटेन करना, साथ साथ में blood के पीएच को मेंटेन करना, और वो काम किसका है, सी ओ टू, क्योंकि सी ओ टू की जो नेचर है वो कैसी नेचर है, पीएच इसकी जो कैसी है वो कैसी है, एसिडिक नेचर की है। तो सी ओ टू का जो पीएच है ना, जो सी, सी ओ टू एक एसिडिक टाइप का मटेरियल है। तो अगर CO2 या फिर पीएच या एसिडिक कंटेंट हमारी बॉडी में ज़्यादा बनने लग जाता है तो CO2 का एक्सक्रीशन लंग्स ज़्यादा करवाने लग जाती हैं। अगर लंग्स एक्सपेल आउट ज़्यादा कराने लग गई, हम जब बाहर की तरफ को एक्सपेल करते हैं और सांस से अगर CO2 बाहर ज़्यादा छोड़ने लग गए तो इसका मतलब एसिड बहुत बाहर छोड़ने लग गए, तो इसका मतलब अब एसिड की कमी होने लग जाएगी, तो जो एसिड बढ़ा हुआ था वो कम होने लग जाएगा। अगर एसिड की कमी होने लग जाती है तो CO2 बाहर निकलना थोड़ा कम हो जाती है, लंग्स उसको बाहर निकालना थोड़ा कम कर देती हैं, तो एसिड बाहर नहीं जाएगा तो पीएच बैलेंस हो जाएगा। तो मतलब CO2 का जो मेन काम है वो क्या काम है, blood पीएच को मेंटेन करना, जो लंग्स इसको कराती हैं, हेल्प कराती हैं, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड या फिर CO2 की जो नेचर है वो एसिडिक नेचर की है। नेक्स्ट बात करते हैं वेस्ट प्रोडक्ट की। वेस्ट प्रोडक्ट कौन कौन से होते हैं जो blood के अंदर है, वो कौन से हैं? Urea, uric acid, creatine, creatinine, bilirubin, ammonia. ये आप देखिए कि मोस्ट ऑफ जो है, ये मोस्ट ऑफ ये प्रोटीन के ही एंड प्रोडक्ट हैं, मतलब प्रोटीन का जब मेटाबॉलिज्म हो जाता है उसी के एंड प्रोडक्ट से ये सब चीज़ें बनती हैं। तो इन सभी चीज़ों को हेल्प करता है blood एक्सक्रीट आउट करना, कराने में, या तो यूरिन के थ्रू उसको एक्सक्रीट आउट कराएगा या फिर स्टूल के थ्रू एक्सक्रीट आउट कराएगा या स्वेटिंग के थ्रू एक्सक्रीट आउट कराएगा। तो blood ही इनको एक्सक्रीट आउट कराने में हेल्प करता है, बाकी अदर सेल से लेके आएगा, blood अपने पास लेके जाएगा और उनको डिस्ट्रीब्यूट कर देगा उन ऑर्गन्स के पास में जो इनको एक्सक्रीट आउट करा सकते हैं। तो ये मेन Function था Blood Plasma का। तो आज ये कंप्लीट टॉपिक पढ़ने के बाद अब देखते हैं हमारे क्वेश्चन कितने सोल्व हुए हैं, बहुत क्लियर ध्यान से देखो। तो टेम्परेचर ऑफ blood की बात की, blood का टेम्परेचर कितना है, बी ऑप्शन सही है, 100.4 डिग्री फ़ारेनहाइट। इसके बाद बात करते हैं Function ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड का Function क्या है, मेटाबॉलिज्म में कोई रोल नहीं है, डाइजेशन में कोई रोल नहीं है, ऑस्मोलैरिटी में कोई रोल नहीं है, तो आंसर क्या सही हो गया, blood पीएच को मेंटेन करने में हेल्प करता है। इसके बाद है स्मॉल प्रोटीन कौन सा है, स्मॉलेस्ट प्रोटीन कौन सा होगा, एल्बुमिन। नंबर्स में ज़्यादा है लेकिन साइज में छोटा कौन सा है, एल्बुमिन ही है। इन दोनों का साइज थोड़ा लार्ज होता है इसके कंपेयर में। तो ये तो आज हमने पढ़ा है, जो आज की क्लास हमने पढ़ी है वो पढ़ी है Blood Plasma के बारे में। तो ये आप टॉपिक को बहुत ध्यान से पढ़ो। इसके बाद हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट क्लास में rbc के बारे में और wbc या फिर platelet के बारे में। तो वो भी लेक्चर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे क्योंकि क्वेश्चंस उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस हैं हमारे एग्जाम के लिए। तो I hope ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। अगर ये लेक्चर पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much.